Hmm. Okay, so uh, so let's start with data pre processing ठीक है? तो आप दोनों को कोई भी डाउट आएगा तो पूछ लेना, ठीक है? और मैं कुछ बताते जाता हूँ, जैसे आप इंटरव्यू देना चाहेंगे डेटा साइंटिस्ट के लिए तो uh, उसमें क्या क्या पूछ सकते हैं आपसे uh, वो सब मैं आपको साथ साथ बताते जाऊँगा, ठीक है? ताकि आपका भी थोड़ा बेनिफिट हो जाए। तो अभी हम्म, तो डेटा प्री प्रोसेसिंग से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली बात डेटा प्री प्रोसेसिंग की ज़रूरत क्यों है? ये कल हमने डिस्कस किया था कि जो डेटा होता है रियल वर्ल्ड में वो डर्टी होता है क्योंकि उसमें कुछ ऐसी मिसिंग वैल्यूज होंगी, इनकम्प्लीट वैल्यूज होंगी, maybe there will be outliers, जैसे सैलरी माइनस टेन आ गई, सो ये ह्यूमन एरर्स हो सकते हैं, और maybe it will be inconsistent. तो फॉर एग्जांपल अगर किसी का एज 42 है और बर्थडे की डेट है 1997, so that doesn't match. So ऐसी कुछ एनॉमलीज हो सकती हैं डेटा में, तो इसलिए हमें डेटा प्री प्रोसेसिंग की ज़रूरत होती है। So after data pre processing हमने एग्जाम्पल देखा था कि ये हमारा डर्टी डेटा है और हम उसको क्लीन डेटा में कन्वर्ट कर पा रहे थे। Okay, now I have said कि these are the steps of data pre processing and these are five steps, and I have uh, given a brief about all these five steps: data cleaning, data integration, transformation, reduction and discretization. So इन पांचों में से uh, आपको कोई डाउट? ये कल जो बताया था कि डेटा क्लीनिंग में हम लोग क्या कर रहे थे, बेसिकली मिसिंग वैल्यूज देख रहे थे और नॉइजी डेटा देख रहे थे और आउटलायर्स देख रहे थे, ये सबको रिमूव कर रहे थे। डेटा इंटीग्रेशन में हम अगर अलग-अलग डेटाबेस से लेंगे, अब जाहिर सी बात है आप जिस भी कंपनी में काम करेंगे उनका सोर्स जो होगा वो बहुत सारे डिफरेंट डेटाबेसेस से आता होगा। एग्जाम्पल के तौर पे maybe they will be using Hadoop या फिर आप लोगों ने ओरेकल किया होगा, तो वहाँ से डेटा आ रहा होगा, और maybe in different file formats, जैसे एक्सेल शीट हो गई या फिर वर्ड वर्ड फाइल हो गई, तो ये अलग-अलग फाइल्स से हमको उसको इंटीग्रेट करना है। फिर डेटा ट्रांसफॉर्मेशन की जब बात करते हैं तो इसमें हम नॉर्मलाइजेशन यूज करें, इसके बारे में मैं इसका एक रीजन बताऊँगा कि ये क्यों कर रहे हैं हम लोग, इसके बारे में पढ़ेंगे। डेटा रिडक्शन के बारे में हमने देखा कि वो रिड्यूस कर देता है डेटा को और उसका सेम ही रिजल्ट देगा वो बाद में। और डेटा डिस्क्रिटाइजेशन में देखा कि हम डेटा को रिड्यूस कर रहे हैं, ये रिडक्शन में ही आता है, बट यहाँ पे हम लोग एक तरीके से कन्वर्ट कर रहे हैं कंटिन्यूअस को कैटेगोरिकल में और कैटेगोरिकल को कंटिन्यूअस में। So let's talk about each and every steps in this class. Okay, Uh, तो अभी तक कोई भी डाउट आएगा तो uh, मुझे प्लीज दीपांशी एंड हिमांशी है ना, मुझे बी, बीच में रोक देना या मैसेज कर देना कि क्या क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके। Okay
Yes sir.
Okay so अभी हम स्टार्ट uh, करने से पहले हम ना डेटा को समझेंगे कि आखिर डेटा में है क्या। ओके अब इसकी जरूरत क्यों होती है? जैसे फॉर एग्जांपल आपको, आप कैगल में जाओगे, आप एक डेटा उठाए, अब आपको उस डेटा के बारे में कुछ पता ही नहीं है कि वो डेटा है किसके बारे में। तो हम अब इस डेटा के बारे में थोड़ा समझते हैं कि ये डेटा में आखिर वैल्यूज क्या-क्या हैं। तो आपको याद होगा पास्ट क्लास में मैंने बताया था कि अभी जो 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 हमने पढ़ा ना सब हम यहाँ पे लेके आएँगे, ठीक है। तो आपको याद हो रहा होगा कि हमने बहुत सारे डेटा फ्रेम्स पढ़े थे। डेटा फ्रेम्स में बहुत सारे, जैसे डिस्क्राइब करके एक था, अगर आपको याद नहीं तो मैं आगे बताता हूँ वो। तो वो एक तरीके से हमें डेटा का एक ओवरव्यू दे देता है। सो, तो हम सबसे पहले डेटा के बारे में जानते हैं और इसको बोलते हैं हम डिस्क्रिप्टिव डेटा स्टैटिस्टिक्स। ओके, तो ये स्टैटिस्टिक्स का एक पार्ट है, डिस्क्रिप्टिव डेटा एनालिटिक्स बोलते हैं इसको। So for data pre processing to be successful it is essential to have an overall picture of your data. ठीक है, डेटा के बारे में समझना इंपॉर्टेंट है। Descriptive data summarization technique can be used to identify the typical properties of your data and highlights which data value should be treated as noise or outliers. अब जाहिर सी बात है, हम आते ही एकदम अंधाधुंध शुरू कर दिए कि भैया ओके ये आउटलायर है, ये हटा दे, ये हटा दे। पहले तो हमें समझना पड़ेगा कि हम करना क्या चाहते हैं। तो पहले डेटा के बारे में समझते हैं। अब डिस्क्रिप्टिव डेटा समराइजेशन या डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स ये होता क्या है आखिर, वो देखते हैं। ये आप लोगों ने पढ़ा होगा, जैसे आपने मीन मोड मीडियन का भी आपने पढ़ा होगा, right Deepanshi, Himanshi, anyone?
Yes sir.
So इसमें हम mean, median, mode, range, mode, standard deviation, ये सब आपने पढ़ा होगा।
Yes sir.
तो डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स ना दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, measure of central tendency, measure of variability. अब मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी में ये तीन चीजें जो हमको पता ही है, मीन, मोड, मीडियन, और मेजर ऑफ वेरिएबिलिटी में रेंज आता है, ये मोड थोड़ा गलत लिखा हुआ है, ये नहीं आता, स्टैंडर्ड डेविएशन आता है और इंटरक्वार्टाइल रेंज आता है। ये मैं आगे दिखाता हूँ, ये थोड़ा डायग्राम में ये मोड थोड़ा गलत है, ठीक है, तो ये थोड़ा हटा देना, मोड नहीं आता इसमें। अब बात करते हैं कि सेंट्रल टेंडेंसी क्या है। तो ये सेंट्रल टेंडेंसी जिसके अंदर मीन, मोड, मीडियन आ रहा है ना, इसके बारे में थोड़ा समझते हैं। तो सेंट्रल टेंडेंसी क्या बोलता है, a single value which represents the whole data set and all other individual values concentrated around it. Sometimes it is referred to as middle value of the data. तो कल शायद किसी ने बोला था कि मीडियन जो होता है मिडल वैल्यू होता है, राइट? किसी ने बोला था ना? तो ये वही है सेंट्रल टेंडेंसी।
Yes sir.
हाँ, तो ये वो चीज है। And it's useful for summarizing the data. It defines the center of the middle of data. Okay, अब ये तो बुकिश लैंग्वेज हो गई, अब इसको थोड़ा अच्छे से समझते हैं, ठीक है? तो फॉर एग्जाम्पल अब तुम्हारे पास डेटा है दो क्लास का, क्लास ए और क्लास बी। अब दीपांशु और हिमांशी, तुम मुझे, तुम दोनों बताओ कि तुम कैसे, ये जो है ये आईक्यू बता रहा है, ठीक है, थर्टीन स्टूडेंट्स का, दोनों में थर्टीन स्टूडेंट्स हैं, ये आईक्यू बता रहा है थर्टीन स्टूडेंट्स का। अब तुम बताओ कि कौन सी क्लास स्मार्ट होगी? एनी गेसेस? एनीवन? कि कैसे हम पता लगाएं कि कौन सी क्लास स्मार्ट होगी? ये सब आईक्यू बता रहा है, जिसका ज्यादा आईक्यू होता है वो ज्यादा स्मार्ट होता है। हाँ दीपांशी।
सर जिसमें ज्यादा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स होंगे आईक्यू वाले वो।
हाँ we can say, but ये तो बहुत ही मतलब ठीक है, ज्यादा हुए तो वो कैसे निकालेंगे, कैसे वो मैथमेटिकली
सर उनके मीडियन से।
मीडियन से, हाँ एक तरीके से सही बोल रहे हो। तो आ, उसका एवरेज आउट कर लेते पहले तो। तो मान लो मैंने इसका एवरेज लिया, तो अब इससे क्या होगा, दोनों का सिमिलर आ रहा है। अब कैसे करेंगे, क्योंकि ये रफली तो सेम ही है, तो यहाँ पे दिक्कत हो जाएगी। तो हम किसका इस्तेमाल करते हैं, सेंट्रल टेंडेंसी का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो सेंट्रल टेंडेंसी की तीन चीजें होती हैं, जैसे अभी दीपांशी ने कहा median, of course that's the one answer. हम अरिथमेटिक मीन भी निकाल सकते हैं, मोड भी निकाल सकते हैं। अब देखना यहाँ पे तो एवरेज काम नहीं किया, मतलब हमने यहाँ पे मीन निकाला था वो काम नहीं किया, दोनों सेम ही था। तो अब हम मीडियन कैलकुलेट कर लेते हैं या फिर मोड कैलकुलेट कर लेते हैं। अब इसको निकालेंगे कैसे वो देखते हैं, ठीक है। तो अरिथमेटिक मीन क्या होता है, अब देखो फॉर्मूला हमने पढ़ा हुआ है, एक बार समझ लेते हैं कि ये फॉर्मूला क्या बोल रहा है। तो मीन क्या करता है कि सब जितनी भी तुम्हें वैल्यूज दी है ना, सबको सम कर दो divided by number of observations. और आ, ये हर जगह यूज होता है, मोस्ट वाइडली यूज्ड एंड ठीक है। अब कैसे, तो ये फॉर एग्जांपल मेरे पास ये डेटा सेट है, मैंने सबको सम कर दिया, ये टोटल टेन थे, टेन स्टूडेंट्स का है डेटा, तो डिवाइडेड बाय टेन कर दिया तो मेरे को मीन आ गया, ठीक है। तो इसमें तो हमें पहले से ही पता है, बस एक बार फॉर्मूला डिस्कस कर रहे हैं, ओके। तो ये हुआ हमारा मीन का, मीन की चीज, ठीक है। अब बात करते हैं मीडियन। तो मीडियन कैसे निकाल रहे हैं? मीडियन में हम लोग आ, आ, ये बेसिकली बीच वाली वैल्यू, तो हम सबसे पहले सॉर्ट कर लेते हैं। सॉर्ट का मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर में डाल लेते हैं, और उसके बाद जो बीच वाली वैल्यू होगी वो हम ले लेते हैं। पर यहाँ पे एक प्रॉब्लम आती है, मान लो हमारे पास वन थ्री फाइव है, तो इसमें तो हम बता देंगे ठीक है मीडियन थ्री है, पर मान लो वन थ्री फाइव सिक्स आ गया, अब कैसे करेंगे, क्योंकि बीच वाली वैल्यू तो दो दो आ रही है, थ्री और फाइव, तो अब कैसे करेंगे?
कोई idea Deepanshi, Himanshi, anyone?
Sir even का फॉर्मूला लगाएँगे।
हाँ, तो यहाँ पे, अ, मान लो इवन आता है, इवन नंबर ऑफ है, तो यहाँ पे थ्री फाइव टेन इलेवन मान लो, ठीक है, फोर, फोर वैल्यूज हैं, ये इवन आ रहा है, तो हम क्या करते हैं, बीच की जो दो वैल्यू आ रही है ना, उनका मीन निकाल लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो इसमें क्या है, हमारे पास नौ वैल्यू, ये तो ऑड है, तो इसमें तो हमें पता चल जाएगा, ठीक है, बीच वाली वैल्यू थ्री है, तो हमने थ्री ले ली, ठीक है, इसमें तो कोई मतलब ज्यादा डाउट नहीं है। पर, अ, अभी हम क्या करेंगे, मान लो हमारे पास एक इवन वैल्यू आ गई टेन, टेन वैल्यूज है यहाँ पे, और यहाँ पे टू और थ्री दोनों बीच में आ रही है, तो हम क्या कर लेंगे, इसका एवरेज ले लेंगे, यानी two plus three divided by two, तो ये जो टू पॉइंट फाइव होगी ये हमारी मीडियन की वैल्यू होगी, ठीक है। तो इसमें कोई doubt? Anyone? Himanshi?
No sir.
Okay, Himanshi?
No sir.
Okay, so हमें मीन मीडियन के बारे में पता चल गया। मॉड क्या होता है? वेल, मॉड जो होता है वो कितनी एक वैल्यू कितनी बार ज्यादा रिपीट कर रही है, मतलब उसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है। एग्जाम्पल के तौर पे हम अगर बात करें कि ये हमारे पास डेटा सेट है, यहाँ पे देखें थ्री जो है वो बहुत ज्यादा है, चार बार आ रही है, टू जो है वो तीन बार आ रहा है, तो मोड जो होगा वो सबसे ज्यादा बार जो है वो थ्री, तो थ्री हमारा मोड होगा, ठीक है। तो इससे हमने मीन मीडियन मोड ये निकालने का हमने फॉर्मूला देख लिया। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, mode is equal to three into median minus two into mean. अब ये फॉर्मूला, अ, क्यों यूज होता है? जैसे फॉर एग्जांपल आप जब इंटरव्यू दोगे तो उसमें एप्टीट्यूड पूछता है ना, तो उसमें ये सब के क्वेश्चंस पूछ सकता है। और या फिर ये तब भी हम यूज कर सकते हैं जब फॉर एग्जांपल हमें मीन दिया होगा, मीडियन दिया होगा, बस इस फॉर्मूला में डालना है और हमें मोड की वैल्यू पता चल जाएगी, ठीक है। तो अभी तक तो सब सिंपल चल रहा है। अब थोड़ा बात करते हैं कि, आ, हम, आ, ये जो, जो तीन चीजें निकाली हमने, इसको कब कब यूज करेंगे। तो देखो, जो अभी मोड हमने लिया है ना, ये हम नॉमिनल डेटा के लिए ही यूज करते हैं। इसमें नॉमिनल डेटा में यूज, जैसे फॉर एग्जांपल नॉमिनल डेटा मैंने पहले पढ़ा रखा है कि जेंडर, जैसे मेल फीमेल, तो ये नॉमिनल डेटा हुआ, तुम यहाँ पे देख सकते हो लेफ्ट में। तो इस नॉमिनल डेटा के लिए हम एवरेज तो निकाल नहीं सकते, मतलब मेल प्लस फीमेल क्या होता है, है ना। तो हम क्या निकालेंगे, मोड निकालेंगे, कौन सबसे ज्यादा आ रहा है। तो यहाँ पे मेल जो है वो तीन बार आ रहा है, तो हम मोड की वैल्यू मेल लिख सकते हैं, ठीक है।
अब इसलिए यहाँ लिखा हुआ है for nominal variable the mode is the only measure that can be used, ठीक है। अब बात करते हैं ऑर्डिनल की, तो इसमें क्या आता है, गुड, एवरेज, बैड। अब जाहिर सी बात है इसमें भी हम लोग एवरेज तो निकाल नहीं सकते, मतलब good plus average plus bad, ये क्या होता है, ये तो कुछ नहीं होता, राइट। तो इसमें हम लोग मोड निकालेंगे या फिर मीडियन भी निकाल सकते हैं। मीडियन क्यों निकाल रहे हैं, मान लो बहुत एक रेस्टोरेंट की रेटिंग दी हुई है, मान लो 20 कस्टमर आए हैं, तो तुम राइट में देखो ये तो 4 दिया हुआ है, मान लो 20 कस्टमर्स हैं और बहुत सारे लोग एवरेज रेटिंग ही दिए हैं, तो हम क्या करेंगे, मीडियन निकालेंगे तो मोस्ट लाइकली हमको एवरेज जो है वो वैल्यू मिल जाएगी। या फिर हम मोड निकाल लेते हैं, मोड भी बहुत अच्छा है, है ना, तो मोड मीडियन दोनों कर सकते हैं। अब मान लो नंबर्स हैं जो मैं पहले जनरली बताया, एज हो गया, वेट हो गया, उसमें आप तीनों यूज कर सकते हो। तभी यहाँ लिखा हुआ है for scale interval ratio variables the mode, median and mean may all be calculated, the mean provides the most information. तो हम ज्यादातर तक मीन को ही यूज करते हैं, ठीक है। तो आ, ये जो है ना, ये तीन चीज, ये जो आ, बताया मैं सेंट्रल टेंडेंसी, ये आ, हमें हेल्प करेगा हमारे डेटा के, डेटा के बारे में जानने की। आ, क्यों, इसका मैं रीजन बताता हूँ। जैसे मान लो आपके पास कोई भी डेटा आया, आपको एक तरीके से पता चल जाएगा, ये रेस्टोरेंट का डेटा है मान लो, आपको एक तरीके से पता चल जाएगा कि इसकी रेटिंग जो है, इसका मोड आ रहा है एवरेज, मतलब इसकी रेटिंग एवरेज है, तो आपको एक तरीके से समझ आ जाएगा कि ये रेस्टोरेंट थोड़ा एवरेज टाइप का है। तो एक तरीके से आपको डेटा के बारे में ये रिप्रेजेंट कर देगा, एक वैल्यू दे देगा जिसको आप देख के समझ सकते हो। तो फॉर एग्जाम्पल अब हो तो बहुत सारे मतलब it can be ten thousand rows, right. अब हम हर एक डेटा को देख नहीं सकते, तो हम ये वाली वैल्यूज को यूज करेंगे। अब इसमें एक चीज आ रही है, median is preferred if the distribution is skewed. ये देखो नीचे जो थर्ड पॉइंट दिया हुआ है फॉर स्केल वेरिएबल्स, यहाँ पे मीडियन जो है, मैं पहले तो मीन तो हम लोग यूज करते ही हैं क्योंकि ज्यादा इंफॉर्मेशन देता है, पर मान लो डिस्ट्रीब्यूशन स्क्यूड है तो हम मीडियन यूज करते हैं। क्या किसी को यहाँ पता है कि स्क्यूड का मतलब क्या होता है? एनीवन? हिमांशी, दीपांशी, स्क्यूड का क्या मतलब होता है?
No sir.
नो? तो uh, देखो होता क्या है कि जनरली ना सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन जो है, मतलब हमारा डेटा जो है जिसमें मीन, मीडियन, मोड तीनों सेम है, इसको बोलते हैं सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है इंटरव्यू स्टैंड अप पॉइंट के लिए, क्योंकि एक, एक क्वेश्चन तो आता ही है। इसमें क्या पूछा जाएगा कि हमेशा हमें जो डेटा है ना अच्छा अच्छा नहीं मिलता है, क्योंकि डेटा कई बार खराब भी हो सकता है, या फिर हमें मतलब जो ऊपर तुम देख पा रहे हो सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन, इसमें क्या है, मीन भी सेम है, मीडियन भी सेम है, मोड भी सेम है, मतलब ये तो परफेक्ट डेटा है। कभी कभार डेटा तुम्हारा वो सेम नहीं होंगे, तो तुम्हें नीचे दिख रहा होगा एसिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन, जिसमें मीन, मीडियन, मोड ये तीनों डिफरेंट है। तो तुम देख रहे होगे कि ये राइट तरफ जा रहा है, एक लेफ्ट तरफ जा रहा है। तुम अगर इसको पुश करोगे लेफ्ट की तरफ या राइट की तरफ, इसको बोलते हैं स्क्यू, स्क्यूड डेटा। ओके, इसको बोलते हैं स्क्यूड डेटा। अब मैं तुम्हें एक एग्जांपल देता हूं अभी तक का, तभी तुम्हें थोड़ा आएगा समझ में। मैं तुम्हें कोड दिखाता हूँ। Okay, so let me show you this thing. Okay, so अभी तो मैं सबसे पहले ये स्टार्ट करता हूँ सेशन को। हाँ, अब मैंने क्या किया, मेरे पास ये डायबिटिक पेशेंट्स का डेटा सेट है। ओके, तो ये तो हमें पता ही है, read C S V, P D dot read C S V से हम डेटा को लेते हैं, है ना। एक बार इसको ऑन होने दो। हाँ, तो रीड कर लिया। अब देखते हैं इसके अंदर क्या है, ये सारी वैल्यूज हैं। तो अभी तक जो जो हमने सीखा ना, मैं वो तुम्हें कोड में दिखाता हूँ, ठीक है। तो अब देखो, मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। अब इसमें क्या है, अरिथमेटिक मीन अगर हमें कैलकुलेट करना होता है तो कैसे करेंगे। अब देखो, हमारे पास पता है एज है, मान लो हम एज का निकाल रहे हैं, तो एज की वैल्यूज कैसे देखते हैं हम लोग, ऐसे देखते हैं, राइट। तो ये मेरे एज की वैल्यूज आ गई, मुझे इसका मीन निकालना है। मैं क्या करूंगा, इसके जस्ट आगे मैं लिख दूंगा डॉट मीन, और ये मेरे को मीन की वैल्यू दे देगा, which is 33.24। Okay, मान लो मेरे को मीडियन की वैल्यू निकालनी है, मैं बस मीडियन लिख दूंगा, सेम प्रोसीजर है, मैं इसको रन करूंगा, मेरे को ये वैल्यू मिल जाएगी। और इसको लिखने की जरूरत नहीं, मैं तुम्हें कोड पूरा दे दूंगा, इसका डॉक्यूमेंट, ठीक है, ताकि तुम अच्छे से इसको समझ पाओ। अभी तुम देख लो कि कैसे हम लोग इसको यूज कर रहे हैं पांडास में। ओके, अब मोड की बारी आती है, सिमिलर है, मैं एज के आगे लिख दूंगा डॉट मोड और मेरे को ये मोड की वैल्यू दे देगा। तो 22 जो, जो था वो ज्यादा बार दिखा है, मतलब 22 एज वाले लोग बहुत ज्यादा हैं हमारे डेटा सेट में, इतना हमें एक आइडिया पता चल गया, ठीक है। अब ना मैंने बात की स्क्यूनेस की, कर्टोसिस के बारे में मैं आता हूँ। स्क्यूनेस मैं क्यों बोल रहा हूँ, देखो मैंने यहाँ क्या किया, मैंने एज को प्लॉट कर दिया। ये तुम्हें याद आ रहा होगा, अगर याद नहीं भी है कोई बात नहीं, क्योंकि बहुत पहले पढ़ा है। प्लॉट डॉट के डी ये क्या करता है, एक हमें हिस्टोग्राम टाइप दे देता है, है ना। ये कल हमने थोड़ी बात भी की थी इसके बारे में। तो ये हमें क्या दे रहा है, तुम देख रहे होगे कि यहाँ पे जो ग्राफ है वो स्क्यूड है। तुम देख रहे होगे ये सिमेट्रिक नहीं है, जो अभी मैंने तुम्हें बताया है ना। यहाँ पे ये थोड़ा लेफ्ट की तरफ है, तो तुम्हें ऐसा डेटा सेट मिला जाएगा जिसमें स्क्यूनेस होगी, मतलब वो नॉर्मल सिमेट्रिक नहीं होगा, एसिमेट्रिक होगा। तो ऐसे डेटा में भी हमें काम करना आना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मॉडल्स हम अभी पढ़ेंगे जो सिमेट्रिक में ही लगते हैं, तो हमें सिमेट्रिक बनाना पड़ जाएगा, या फिर ऐसे कुछ मॉडल्स हैं जो एसिमेट्रिक में भी लगेंगे। तो तुम्हें ये समझना चाहिए कि डेटा कैसा है, सिमेट्रिक है कि एसिमेट्रिक है, और इसको बोलते हैं स्क्यू। ओके, तो अभी पीपीटी में चलते हैं। तो अ, अभी तक कोई doubt? Anyone?
No sir.
Okay, सो अभी एसिमेट्रिक के बारे में थोड़ा पता चला।
No sir.
स्क्यूनेस कैसे निकालते हैं, देखो फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं है तो ऑनलाइन अवेलेबल है, पर समझ लेते हैं कि कैसे निकालते हैं। Mean minus mode by standard deviation. Standard deviation हमने कभी पढ़ा होगा, मैं अभी फिर से बता दूँगा स्टैंडर्ड डेविएशन होता क्या है, है ना। तो ये इसका फॉर्मूला है। अब ना इसको समझना चाहिए कि जो भी वैल्यू आएगी उसका मतलब क्या है। देखो जब तुमने स्क्यूनेस निकाल ली इस फॉर्मूला से, ये वैल्यू जाहिर सी बात है कुछ वैल्यू देगा, मान लो उसकी वैल्यू है पॉइंट फोर, तो नीचे डायग्राम में देखो अगर माइनस पॉइंट फाइव से पॉइंट फाइव के बीच में होगा तो ये पॉइंट फोर उसके बीच में आ रहा है, तो इसको बोलते हैं लो स्क्यूनेस। अगर ये माइनस वन से माइनस पॉइंट फाइव या फिर पॉइंट फाइव से वन के बीच में होगा, इसको बोलते हैं मॉडरेट। और मान लो अगर ये माइनस फाइव माइनस वन के पीछे गया, मतलब minus two minus three minus infinity तक, या वन और उसके आगे चला गया यानी two three four five infinity तक, तो ये होगा हाई स्क्यूनेस। ठीक है, इतना समझ में आया? इसमें कोई डाउट कि स्केल हम लोग कैसे देख रहे हैं स्क्यूनेस का, कोई doubt?
No sir.
No sir.
Okay, अब कर्टोसिस क्या होता है, तुम देखोगे स्क्यूनेस एंड कर्टोसिस लिखा हुआ है। तो देखो अभी तो मैंने क्या किया, इसको धक्का मार दिया राइट और लेफ्ट में। अभी मान लो मैं ऊपर से पंच करता हूँ नीचे की तरफ तो ये दब जाएगा, या फिर मैं इसको पकड़ के थोड़ा ऊपर करता हूँ तो ये उठ जाएगा। इसको बोलते हैं कर्टोसिस। तो कर्टोसिस कैसे, कैसे समझेंगे, इसका कुछ फॉर्मूला होता है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मूला है, आ, याद करने की जरूरत नहीं है क्योंकि पाइथन में तो पहले से ही है, बट समझ लेते हैं कि आ, इसको कैलकुलेट, मतलब कोई वैल्यू आएगी तो उसको यूज कैसे करना है या समझना कैसे कि वो वैल्यू बता क्या रहा है। तो कर्टोसिस का फॉर्मूला दिया हुआ है, इसमें क्या कर रहे हैं हम, हर एक वैल्यू को मीन से माइनस कर रहे हैं, डिवाइडेड बाय टोटल साइज और divided by standard deviation to the power four. अब ये इतना कोई नहीं करता, कोड से ही सब मिल जाता है, है ना। तो अब मान लो तुम्हें कोई वैल्यू आई, अब समझते क्या है कि मान लो तुम्हें वैल्यू थ्री आई, इसका होता है मतलब मीजोकुर्टिक कर्टोसिस, ओके, इसको बोलते हैं एक्सेस कर्टोसिस, ठीक है। तो तुम्हारा जो नॉर्मल डेटा है ना, जो अभी मैंने बताया था यहाँ पे, ये देखो, ये जो नॉर्मल डेटा है सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन, इसका ना वैल्यू थ्री होता है, ये हमेशा याद रखना। ये मैं लिख भी देता हूँ, तुम्हारे रेफरेंस के लिए कि इसका जो कर्टोसिस होता है वैल्यू वो थ्री होता है, ठीक है? सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन का। तो अब देखो यहाँ पे थ्री जो वैल्यू है, इसको बोलते हैं मीजो कर्टोसिस बोल सकते हैं, ठीक है? अब लेप्टो कब बोलते हैं? जब थ्री से ज़्यादा हो जाए ग्रेटर देन थ्री है तो लेप्टोकर्टोसिस बोलेंगे, यानी पॉजिटिव जब हम उसको पकड़ के ऊपर उठा लिए। और मान लो प्लेटी कर्टोसिस बोले, जब थ्री से लेस होगा, ये नेगेटिव इसको नेगेटिव कर्टोसिस भी बोलते हैं, जब हमने ऊपर से पंच कर दिया तो नीचे दब गया। तो इतना समझ में आया कि कर्टोसिस की वैल्यू तुम्हें दे दी जाएगी तो तुम समझ जाओ कि कौन सा कर्टोसिस है और उसका शेप क्या है। इतना समझ में आ जाएगा? इसमें कोई डाउट?
No sir.
ठीक है? तो इससे हम लोग ऐसे निकालते हैं कर्टोसिस और स्क्यूनेस।
No sir.
अब इसका कोड देख लेते हैं एक बार, ठीक है? तो एक बार मैं फिर से स्टॉप करता हूँ शेयरिंग, एक बार मैं ये दिखा देता हूँ कोड। ओके, तो अभी मैंने देखा कि मेरा जो है वो एज का कुछ तो चल रहा है, यहाँ पे नॉर्मल तो है नहीं, स्क्यूड मतलब एसिमेट्रिक सा है। Let's see अब इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं। बहुत सिंपल है, क्या करना है, डीएफएच के आगे लिख दो स्क्यू, तो क्या देगा मेरे को, स्क्यूनेस की वैल्यू दे देगा। तो अब देखो स्क्यूनेस की वैल्यू आ रही है 1.129। अच्छा अभी किसी को याद है क्या? मेरे को तो याद नहीं वो टेबल में क्या था। ये 1.129 क्या बोलता है? आई थिंक वन से ज्यादा था तो हाई बोलते हैं, राइट, है ना? हेलो,
Yes sir.
तो उसमें ऐसा कुछ था, माइनस पॉइंट फाइव से पॉइंट फाइव के बीच में लो था, पॉइंट फाइव से वन के बीच में मीडियम था, और वन से ज्यादा तो वो हाई था। तो इसको हम बोल देंगे, हाँ, तो उसको बोलते हैं हम हाईली स्क्यूड, ठीक है।
Highly skewed.
तो ये हो गया हाईली स्क्यूड। अब कर्टोसिस की बात करते हैं, देखो पॉइंट सिक्स आ रहा है, थ्री से छोटा है, मतलब हमने ऊपर से कुछ तो पंच मारा है, ठीक है। तो ये क्या होगा, नेगेटिव कर्टोसिस बोलेंगे इसको, ठीक है। तो इतना समझ में आया कि वैल्यू से हमें समझ में आ रहा है कि ये ग्राफ कैसा है, मतलब हमें विजुअलाइज करने की भी जरूरत नहीं है, एक आइडिया दे रहा है हमको, रफ आइडिया कि हमारा डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है डेटा का, ठीक है। इसमें कोई डाउट? इजी है, स्क्यू लिख दो, कर्टोसिस लिख दो, सिंपल सी बात, ठीक है।
No sir.
Okay, अब थोड़ा प्रेजेंटेशन दिखाते हैं। या सो हमने अभी बात कर ली डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स में measure of central tendency, mean, mode, median हमें निकालना आ गया अब, ओके, कोड से भी। अब हम बात करते हैं मेजर ऑफ वेरिएबिलिटी। अब देखो ये ना मोड थोड़ा गलत लिखा हुआ है। देखो मेजर ऑफ वेरिएबिलिटी चार टाइप की होती है, range, variance, standard deviation, quartile deviation, okay. तो सबसे पहले बात करते हैं रेंज, बहुत इजी इजी है, पहले भी हमने पढ़ा हुआ है ये चीज। तो रेंज की बात करते हैं। रेंज क्या होता है, लार्जेस्ट वैल्यू निकाल लो उस डेटा का। मान लो मेरे एज में लार्जेस्ट वैल्यू आ रहा है सिक्सटी, लोएस्ट वैल्यू निकाल लो, मान लो वो आ रहा है टेन, उन दोनों को माइनस कर दो तुम्हें रेंज पता चल जाएगी कि तुम्हारा डेटा की रेंज क्या आ रही है। वो होगा sixty minus ten, fifty, that's it, यही है रेंज। वेरिएंस क्या करना है, ठीक है, रेंज समझ में आया ना, इजी है। हाईएस्ट वैल्यू निकाल लो, लोएस्ट वैल्यू निकाल लो, दोनों को माइनस कर दो।
Yes sir. Yes sir.
अब वेरिएंस क्या होता है, वेरिएंस का फॉर्मूला ये है, ठीक है। तो इसमें क्या करना है हमको, हर एक वैल्यू को मीन से माइनस करते रहो और उसका स्क्वायर निकालो, और फिर जब पूरा उसको सम करो, मतलब मान लो टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी है मेरा डेटा है, और मान लो मेरा एवरेज वैल्यू कुछ थर्टी आ रहा है, तो मैं क्या करूँगा, टेन माइनस थर्टी का whole square plus twenty minus thirty का whole square plus thirty minus thirty का whole square plus forty minus thirty का होल स्क्वायर, सब सम कर लिया, डिवाइडेड बाय एन, एन मतलब चार, चार डेटा था मेरा, तो मेरा वेरिएंस आ जाएगा, ठीक है। ये फॉर्मूला में कुछ नहीं है, पहले भी हमने किया हुआ है। स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होगा, जो वेरिएंस निकाला ना उसका स्क्वायर रूट निकाल लो तो तुम्हारा स्टैंडर्ड डेविएशन आ जाएगा, सिंपल। और, अ, इंटरक्वार्टाइल रेंज क्या होता है, अब हमने पिछली क्लास में बॉक्स प्लॉट के बारे में पढ़ा था, तो मैंने तुम लोग को बताया था Q three minus Q one हमें क्या देगा, इंटरक्वार्टाइल रेंज। अगर तुम्हें याद नहीं है तो मैं यहाँ लिख भी देता हूँ कि, अ, जो इंटरक्वार्टाइल रेंज होती है, अच्छा ये ऊपर लिखा हुआ है, वो होता है, अ, एक सेकेंड, हाँ वो होता है, अ, Q three minus Q one, ठीक है। तो इन चारों में, इस इन चारों को आप कोड से करके देखते हैं, ठीक है। तो let me show you the Kaggle वाला कोड। अब देखो मेजर ऑफ, अ, दिख रहा है ना कोड?
Yes sir.
हाँ, तो मेजर ऑफ डिस्पर्शन के बारे में थोड़ा बात करते हैं। अब देखो मैंने क्या किया, अब देखो बहुत सिंपल है, कैगल बहुत सिंपल करके दिया हुआ है हमको। डीएफ एज, अब इसके आगे लिख दो max, DF age dot minimum, हमें क्या देगी वैल्यू, सिक्सटी देगी। तो इसको एक बार प्रिंट करके देखते हैं कि ये मैक्सिमम वैल्यू क्या है। इस मैक्सिमम वैल्यू को हम प्रिंट किए तो एटी वन है ये, ओके। और मान लो आप मिनिमम वैल्यू देखते हैं, मिनिमम वैल्यू क्या होनी चाहिए, तो मिनिमम वैल्यू को रन करा के देखेंगे ट्वेंटी वन है। तो क्या किया, eighty one minus twenty one, sixty दे दिया। तो ये क्या आ गई हमारी रेंज आ गई, ठीक है, सिंपल। अब हम लोग ना, याद होगा तुमको डीएफ डॉट डिस्क्राइब करते थे पहले, ठीक है? ये क्या करता है, हमें पहले से ही ये सारी चीजें सेंट्रल टेंडेंसीज पहले से ही बना के दे देगा। मतलब यहाँ पे काउंट भी है, मीन भी है, स्टैंडर्ड, तुम लेफ्ट में देख रहे होगे काउंट भी है, मीन भी है, स्टैंडर्ड डेविएशन भी है, मिनिमम भी है, 25%, 50%, 75%, ये सब क्वार्टाइल आ गया बॉक्स प्लॉट का, और ये मैक्सिमम वैल्यू दी हुई है। हम ज्यादा वो फॉर्मूला लगाने के बजाय इसको भी यूज कर सकते हैं। तो इसको कैसे यूज करेंगे, देखो मैंने क्या किया, डीएफ डॉट डिस्क्राइब किया, मेरे को ये पूरा टेबल आ गया। मैंने डीएफ डॉट डिस्क्राइब के आगे ऐसे एज टाइप का कर दिया। ये मैंने पहले भी किया हुआ था, तुमको याद होगा यहाँ पे। तो मैंने एज किया तो ये क्या होगा, मेरे को एज का पूरा कॉलम पकड़ा देगा। मैं इसको एक बार तुम्हें प्रिंट करके दिखाता हूँ। देखो ये कैसे दिखता है, ये कुछ ऐसा दिखता है। इसमें क्या है, काउंट है, मीन है, स्टैंडर्ड डेविएशन है, मिनिमम है, 25%, 50%, ये सब हमें दिया हुआ है एज के लिए। मैंने क्या किया, इस वेरिएबल को स्टोर कर दिया ए में। अब मैं इस ए में स्टोर कर दिया, मैं इस ए को थोड़ा प्रिंट करा के दिखाता हूँ। ओके, मेरे पास ये वैल्यूज आ गई एज के लिए। अब मैं क्या करूंगा, सिंपल है, ए मैक्स माइनस मिन मेरे को क्या देगा, रेंज की वैल्यू दे देगा जो कि 60 है। तो मैं इसी टेबल को यूज करके कर सकता हूँ, ठीक है। अब स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है, बहुत सिंपल है। मैं, मेरा निकला हुआ है स्टैंडर्ड डेविएशन, मैं क्या लिखूंगा, ए एस टी डी मेरे को स्टैंडर्ड डेविएशन की वैल्यू दे देगा। अब मान लो मेरे को वेरिएंस निकालना है, इसका मैं स्क्वायर ले लूंगा, क्योंकि तुम्हें याद होगा मैंने अभी बताया स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, अंडर रूट ऑफ वेरिएंस। तो मैं क्या करूंगा, स्क्वायर कर दूंगा अगर स्टैंडर्ड डेविएशन को, तो मुझे वेरिएंस मिल जाएगा। तो पीओडब्ल्यू करके एक फंक्शन होता है पाइथन में, इसको मैं रन करा के दिखाता हूँ। मान लो पीओडब्ल्यू जो है मैंने डाला टू कॉमा टू, तो ये मेरे को क्या देगा प्रिंट करके, टू टू द पावर टू, या मान लो टू द पावर थ्री करता हूँ ताकि तुम्हारा डाउट क्लियर हो जाए। देखो क्या होगा, एट होगा, तो ये two to the power three, तो ये एट देगा, ठीक है। वैसे ही स्टैंडर्ड डेविएशन का स्क्वायर चाहिए तो स्टैंडर्ड डेविएशन डाल दिया मैंने कॉमा टू, तो इसका स्क्वायर देगा, ये क्या देगा मेरे को, वेरिएंस मिल जाएगा, ठीक है। वेरिएंस आ गया। अब मेरे को इंटरक्वार्टाइल रेंज निकालनी है, वो भी बहुत इजी है। क्या करना पड़ेगा, 75% ले लिया, 25% ले लिया, दोनों को माइनस कर दिया, मेरी वैल्यू आ गई, सिंपल एज that, हो गया। तो इसमें क्या है, इसमें Q3 जो होता है वो 75 होता है, Q1 क्या होता है 25 होता है, ये हमने बॉक्स प्लॉट में पढ़ा है। तो इससे मेरे को IQR आ गया, ठीक है। तो इसमें कोई डाउट कि कोड से हम लोग कैसे ये सारी वैल्यूज निकाल रहे हैं, इसमें किसी को doubt?
No sir.
No sir.
Okay, तो अब हम चलते हैं प्रेजेंटेशन में।
ओके, तो हमने इंटरक्वार्टाइल रेंज निकालना हो गया। तो ये मैंने अभी आपको करके दिखाया, ये मेरा डेटा सेट है डायबिटिक लोगों का और डिस्क्राइब मैंने किया हुआ है, इसमें मेरे को सारी वैल्यूज आ गई हैं। अब देखो डेटा प्री प्रोसेसिंग को अब स्टार्ट करते हैं हम लोग, ठीक है। अब हमने डेटा के बारे में समझ लिया है, कैसे समझ लिया, मीन मीडियन मोड निकाल के, स्टैंडर्ड डिविएशन निकाल के एक आइडिया लग गया है कि ओके ये डेटा कैसा है। तो तुम्हें इसको देख के भी लग रहा होगा, देखो एज का मिनिमम वैल्यू मेरे को पता चल गया है, मैक्सिमम पता चल गया है, मेरे को ग्लूकोज का पता चल गया है, स्टैंडर्ड डिविएशन क्या है, इसका मीन की वैल्यू क्या है, ये मीन भी दे देता है, तो मीन भी निकालने की जरूरत, ठीक है। तो अब थोड़ा बात करते हैं प्री प्रोसेसिंग स्टेप्स को। So let's start with data cleaning. उसके पहले हम लोग क्या करते हैं, हम लोग को इंडिपेंडेंट वेरिएबल और डिपेंडेंट वेरिएबल ये दोनों निकालना होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, ये तुम्हारे मशीन लर्निंग में भी लगता है, ठीक है। तो ये होता क्या है, देखो बहुत सिंपल है। हम जब डायबिटिक पेशेंट का बता रहे थे ना, इसमें क्या है, ये आउटकम दे रहा है कि उसको डायबिटीज है कि नहीं है। तुम ये वाले टेबल को देखोगे, इसमें one zero one, one zero one है ना, तो वन का मतलब होता है उसको डायबिटीज है, जीरो का मतलब है उसको डायबिटीज नहीं है, और बाकी सारी वैल्यूज दी हुई है। इसमें पता है डिपेंडेंट वेरिएबल क्या है, इसमें डिपेंडेंट वेरिएबल है, आ, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, इसमें डिपेंडेंट वेरिएबल हमारा आउटकम है। तो जो आउटकम होगा, आई थिंक मैंने इसको नीचे लिखा हुआ है, ओके ये देखो, तो आउटकम जो है इसमें डायबिटिक है कि नहीं है या नॉट डायबिटिक, ये मेरा होता है डिपेंडेंट वेरिएबल। और ये क्या होता है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। अब इसको मैं डिपेंडेंट वेरिएबल बोल क्यों रहा हूँ, इसका एक रीजन है। क्या रीजन है, जाहिर सी बात है किसी को डायबिटीज है वो डिपेंड करेगा ये सारी चीजों पे कि उसका इंसुलिन कितना है, वो प्रेग्नेंट है कि नहीं है, ग्लूकोज की मात्रा कितनी है, उसकी एज कितनी है। This outcome is dependent on other variables जो तुम देख पा रहे हो, pregnancy, glucose, blood pressure, skin thickness, insulin, BMI, ये सारी चीजें डायबिटीज पे, अ, मतलब डायबिटीज इन सब पे डिपेंड हो रहा है, समझ पा रहे हो। बट बाकी सारी चीजें आर इंडिपेंडेंट। अब जाहिर सी बात है, अ, ये नहीं है कि तुम डायबिटीज है तुम्हारा वेट बढ़ जाएगा, weight is independent of that, right. वैसे ही तुम, अ, तुम्हें, अ, मतलब प्र-, तुम, तुम प्रेग्नेंट हुए मतलब तुम्हें डायबिटीज है, ये तो बहुत ही नॉनसेंस चीज हो गई। तो ये सारी वेरिएबल्स जो हैं ये इंडिपेंडेंट हैं इससे। इसका एक और एग्जांपल तुम ले सकते हो, मान लो, अ, यहाँ पे दिया हुआ है डिपेंडेंट वेरिएबल जो है वो नंबर ऑफ, अ, ये क्या बता रहा है कि, अ, independent is application of fertiliser in this, ठीक है, और variable affected by change in independent variable जैसे plant growth, number of leaves, okay. तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि मेरा प्लांट कितना अच्छा उगेगा, ये सब डिपेंड कर रहा है कि तुम फर्टिलाइजर क्या डाल रहे हो, बारिश तुम डाल रहे हो कि नहीं डाल रहे हो। इसका ये मतलब नहीं होता कि बारिश हो रही है because of your plant, that is wrong, right? That doesn't depend on that. तो इसलिए इंडिपेंडेंट में वो सारी वैल्यूज आ जाएँगी, जो जैसे फर्टिलाइजर हो गया, रेनफॉल हो गया, जैसे हम यहाँ देख पा रहे थे pregnancy, glucose, blood pressure, skin thickness, insulin, BMI, age, ये सारी चीजें इंडिपेंडेंट हो गई। और डिपेंडेंट वेरिएबल क्या हो गया, आउटकम हो गया। तो ये तुम्हें थोड़ा क्लियर हुआ कि डिपेंडेंट क्यों बोल रहे हैं और इंडिपेंडेंट क्यों बोल रहे हैं। इसमें किसी को कोई doubt? Deepanshi, Himanshi?
No sir.
No sir.
ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब तुम मशीन लर्निंग वाले मॉडल्स बनाओगे तब तुम्हें समझ में आना चाहिए कि तुम करना क्या चाह रहे हो। क्योंकि देखो अभी हम जब एक कोड लिखेंगे बाद में, I think next to next class में हम मशीन लर्निंग का एक कोड लिखेंगे जो कि बताएगा कि इस पेशेंट को डायबिटीज है कि नहीं है। तो जाहिर सी बात है तुम्हें पता होना चाहिए कि कौन सा वेरिएबल हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं। जो प्रेडिक्ट करते हैं ना वो होती है डिपेंडेंट वेरिएबल, यानी आउटकम, डायबिटीज है कि नहीं है। और किससे ट्रेन करते हैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल से हम लोग ट्रेन करते हैं। इसको तुम लिख सकते हो अगर लिखना चाहो तो। इंडिपेंडेंट वेरिएबल से हम लोग ट्रेन करते हैं और उससे हम डिपेंडेंट वेरिएबल पे जाते हैं। तो ये मशीन लर्निंग के पॉइंट ऑफ व्यू में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। अ, अच्छा अभी तीन मिनट बचा है, ये शायद क्लास एंड हो जाएगी। अ, मैं अभी बंद करता हूँ, मैं फिर से इस लिंक को क्लिक करना, ठीक है, और उस क्लास में मैं अभी डेटा क्लीन मतलब डेटा प्री प्रोसेसिंग उसमें पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो अभी फिर से मैं ग्रुप में मैसेज डालूँगा, लिंक को ज्वाइन कर लो तो ज्वाइन कर लेना, ठीक है, Okay.
Yes sir.